नमस्कार, मैं पुलक भट्टाचार्य, एडिशनल कमिश्नर नगर निगम। आज हम नामांकन प्रक्रिया पर अपना प्रशिक्षण प्रारंभ करने जा रहे हैं। सबसे पहले भारत निर्वाचन आयोग जो है वहाँ से एक नोटिफिकेशन जारी होता है। उस नोटिफिकेशन के बाद उसमें जो तिथि दी जाती है उस तिथि पर दो एक साथ जो लोकसभा की जो चुनाव होते हैं और विधानसभा के चुनाव होते हैं, दोनों में अंतर होता है। लोकसभा चुनाव में भारत के राष्ट्रपति के द्वारा और राज्यसभा विधानसभा के चुनाव में भारत राज्य के राज्यपाल के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। साथ साथ ये नोटिफिकेशन उसी तारीख को जारी किया जाता है जिस तारीख को से नॉमिनेशन लिया जाना होता है। इसमें उसी दिन को जो रिटर्निंग ऑफिसर होते हैं उनके द्वारा भी नोटिफिकेशन जारी किया जाता है। रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा जारी किया गया नोटिफिकेशन फॉर्म वन में होता है। ये हमको ध्यान देना है कि रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा जारी किया गया नोटिफिकेशन और महामहिम राज्यपाल द्वारा जारी किया गया नोटिफिकेशन दोनों ही चस्पा किया जाना है। ये उस आरओ के कार्यालय में भी चस्पा किया जाना है और साथ साथ इस पर यह बात विशेष रूप से ध्यान दी जानी है कि अगर आरओ का कार्यालय उस विधानसभा क्षेत्र से बाहर स्थित है तो विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत जितनी भी महत्वपूर्ण शासकीय कार्यालय हैं उन शासकीय कार्यालयों में यथा जनपद पंचायत, जिला पंचायत कार्यालय, ब्लॉक तहसील कार्यालय, ग्राम पंचायत कार्यालय, इन कार्यालयों में भी इनका प्रकाशन किया जाना है। ये ध्यान देना है कि जो नोटिफिकेशन फॉर्म वन में जारी होगा, फॉर्म उसमें हर स्थिति में जो रिटर्निंग ऑफिसर हैं वही साइन करेंगे, क्योंकि अगर रिटर्निंग ऑफिसर के स्थान पर कोई और साइन कर देते हैं तो वैसी स्थिति पे पूरा Election process जो है वो गलत साबित हो सकता है। इसलिए ये ध्यान देंगे कि हर स्थिति में रिटर्निंग ऑफिसर ही इस पर साइन करें। ऐसा एक बार प्रकरण आप सामने आ भी चुका है जहां उत्तर प्रदेश में रिटर्निंग ऑफिसर एडीएम थे, परंतु वहाँ फॉर्म वन में डीएम के द्वारा साइन किया गया था। उस पूरे Election process को समाप्त घोषित किया गया। यहाँ ये देख देखना पड़ेगा कि फॉर्म वन में क्या क्या जानकारियाँ रहती है। सबसे पहले फॉर्म वन में कौन सा निर्वाचन है इस बात का उल्लेख रहता है। साथ साथ आ, किस स्थान पे नॉमिनेशन लिए जाएंगे इस बात का उल्लेख रहेगा। यह ध्यान देने की बात है कि जो भारत निर्वाचन आयोग द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया जाता है उसमें कहीं पर भी इस बात का उल्लेख नहीं रहता कि नॉमिनेशन पेपर कहाँ लिए जाएंगे। इसलिए इस बात का उल्लेख करना आवश्यक है कि नॉमिनेशन पेपर कहाँ लेना है। ये ये ध्यान देंगे इस अभी इस वर्ष की अवधि में कि नॉमिनेशन जहाँ लिया जाना है वो हॉल बड़े होने चाहिए। साथ साथ उस फॉर्म वन में इस बात का उल्लेख किया जाना आवश्यक है कि एआरओ कौन होंगे जो आरओ की अनुपस्थिति में नॉमिनेशन पेपर ले सकेंगे। फॉर्म वन में नॉमिनेशन लिए जाने की अंतिम तिथि का उल्लेख किया जाना और समय और स्थान का उल्लेख किया जाना आवश्यक है। साथ साथ स्क्रूटनी की तिथि, विड्रावल और चुन, मतदान के दिनांक और समय का भी उल्लेख किया जाना आवश्यक है। इसका प्रकाशन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्रकाशन सभी स्थानों पर किया जाएगा। ग्यारह बजे इसका प्रकाशन होगा। जिस तारीख से नॉमिनेशन प्रारंभ होगा उस तारीख को नॉमिनेशन फॉर्म वन का प्रकाशन जो है इंग्लिश में और उस राज्य की, जिस राज्य में चुनाव हो रहा है, जैसा कि हमारे राज्य की भाषा हिंदी है तो हमारे राज्य में इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में इसका प्रकाशन किया जाएगा। फॉर्म वन जो है उसमें आपको मैंने जो जो चीज़ें एंट्री करनी है उसके बारे में जानकारी दी है, कि नामांकन की तिथि, नामांकन का समय, नामांकन का स्थान, स्क्रूटनी की तारीख, मतद नाम वापसी की तारीख, मतदान का दिनांक, मतदान का समय, ये सारी जानकारियाँ इसमें उल्लिखित होगी। वाहन कितने आ सकेंगे और व्यक्ति कितने आ सकेंगे इसके बारे में नियम स्पष्ट भारत निर्वाचन आयोग द्वारा बनाए गए हैं। सामान्य स्थिति में सौ मीटर के दायरे में अधिक से अधिक तीन वाहन कैंडिडेट के सौ मीटर के दायरे में आ सकते हैं। यहाँ ये ध्यान देना है कि पेरीफेरी ऑफ हंड्रेड मीटर्स लिखा हुआ है, तो सौ मीटर के दायरे में तीन वाहन आ सकते हैं। सौ मीटर के बाहर का जो एरिया है, अगर शहर में वो कन्वॉय निकलता है तो उसमें कितने भी वाहन चल सकते हैं, परंतु सौ मीटर के दायरे में तीन वाहन आ सकते हैं। और अगर ज़्यादा वाहन चलते हैं कन्वॉय में पहले सड़क पे जो जब वो अपना पूरा जुलूस लेकर के आते हैं तो उस समय यह ध्यान देना है कि अब हमारी जो टीम है एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग की टीम, वो अपनी कार्रवाई अलग से करेगी और उन सभी वाहनों का जो खर्च है एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग में जोड़ा जाएगा। साथ साथ नॉमिनेशन स्टार्ट होने की पहली तिथि से ही जब कोई व्यक्ति अपना नॉमिनेशन भरने के लिए आता है तो वो उसका, उसके साथ जो कन्वॉय आता है उस कन्वॉय में अधिकतम तीन वाहन सौ मीटर की पेरीफेरी में आरओ ऑफिस में आ सकते हैं। सौ मीटर के बाहर वाहनों की संख्या कुछ भी हो सकती है, परंतु उसके लिए अनुमति अलग से लेनी पड़ेगी और उस पर इलेक्शन एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग की टीम की नज़र होगी। आरओ के कमरे में अधिकतम पाँच व्यक्ति कैंडिडेट के को मिलाते हुए प्रवेश कर सकते हैं। यहाँ यह ध्यान देने की बात है कि अगर एक साथ तीन कैंडिडेट अपना नॉमिनेशन पेपर भरने आते हैं तो तीनों कैंडिडेट के साथ अलग अलग चार चार व्यक्ति आ सकते हैं, इस पर कोई रोक नहीं है। ऐसा कहीं भी नहीं है कि एक समय में सिर्फ एक ही व्यक्ति कमरे में अपना नॉमिनेशन पत्र दाखिल कर सकता है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए नॉमिनेशन हॉल जो है वो बड़ा रखें ताकि सोशल डिस्टेंसिंग जो है मेंटेन हो सके। नॉमिनेशन की जो पूरी प्रक्रिया है उसकी वीडियोग्राफी की जानी होगी और साथ साथ ये ध्यान देने की बात है, जो अंतिम दिन नॉमिनेशन लिया जाएगा, अंतिम दिन पूरे दो बजे के बाद से तीन बजे तक की अवधि तक का अनएडिटेड, और तीन बजे, सिर्फ तीन बजे ही नहीं, क्योंकि दो बजे हम जितने लोग वहाँ बाहर रहेंगे सबको कक्ष के अंदर प्रवेश करने की अनुमति दे देंगे। तो वैसी स्थिति में जब तक के अंतिम नॉमिनेशन पेपर दाखिल नहीं हो जाता तब तक अनएडिटेड वीडियोग्राफी की जाएगी। सभी जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं उसको सुरक्षित रूप से रखना है। यह देख ध्यान देना है कि कोई भी नामांकन पत्र जो है मिसप्लेस ना हो सक हो, होए। आरओ और एआरओ हर समय नॉमिनेशन पीरियड में पूरी अवधि के दौरान 11 बजे से 3 बजे तक अपने चेयर में ज़रूर बैठे रहेंगे। हाँ, सिक्योरिटी डिपॉजिट की बात है, लोकसभा चुनाव के लिए नामांकन के लिए राशि पच्चीस हज़ार रुपये है और विधानसभा चुनाव के लिए दस हज़ार रुपये है। लेकिन अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रत्याशियों के लिए ये अमाउंट जो है वो आधा होगा, इसलिए उनको लोकसभा चुनाव के लिए साढ़े बारह हज़ार और विधानसभा चुनाव के लिए पाँच हज़ार रुपये की राशि जमा करनी होगी। यह राशि या तो आरबीआई के माध्यम से या ट्रेजरी के हिसाब ट्रेजरी से, चालान से या जमा हो सकेगा, लेकिन किसी भी प्रकार से चेक या बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से ये राशि जमा नहीं होगी। आरओ के कार्यालय में नगद राशि जमा करते हुए रसीद कटवाकर भी ये राशि जमा कराई जा सकती है। यहाँ ये ध्यान देना है कि इस वर्ष ऑनलाइन की भी राशि जमा करने की सुविधा भी दी गई है। ये बात विशेष रूप से ध्यान रखी जानी है कि किसी भी प्रत्याशी को अपने नॉमिनेशन पेपर चार सेट में जमा करने की सुविधा है, परंतु जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है उनको सिर्फ पहले नॉमिनेशन पेपर के साथ जमा कराना है, बाकी किसी भी नॉमिनेशन पेपर के साथ कोई भी सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा कराने की आवश्यकता नहीं होगी। वैलिड नॉमिनेशन पेपर, मैं आपको फिर से एक बात शुरू से बताना चाहूँगा कि form one, form two, form three, four, five, six, seven हमको जानना जरूरी है। फॉर्म वन में जो आरओ नोटिफिकेशन जारी करते हैं वो फॉर्म वन होता है। फॉर्म टू में प्रत्याशी जो अपना नॉमिनेशन पेपर भरते हैं फॉर्म टू है। फॉर्म थ्री में जो प्रतिदिन आप लिस्ट लगाएंगे प्रत्याशियों की वो फॉर्म थ्री है। वैलिडली नॉमिनेटेड कैंडिडेट्स की सूची जो है फॉर्म फो, फोर है। नाम वापसी का जो आवेदन पत्र है वो फॉर्म फाइव है और नाम वापसी के बाद की जो सूची है, जिन लोगों ने नाम वापस लेने के लिए आवेदन किया है वो फॉर्म सिक्स है और वो फॉर्म सेवन है, विधि मान्यता नाम निर्दिष्ट अभ्यर्थियों की सूची है। जो चुनाव लड़ेंगे उनकी सूची फॉर्म सेवन होगी। R O form two A जो है आर ओ या ए आर ओ के पास ही जमा करा जा सकता है और जहाँ पर पब्लिक नोटिस में जिस स्थान का उल्लेख है सिर्फ उसी स्थान पर जमा कराया जा सकता है, अन्य किसी स्थान पर जमा नहीं किया जाएगा। तो आपको विशेष सावधानी बरतनी है कि कोई व्यक्ति किसी भी परिस्थिति पे आपके कार्यालय के किसी अन्य शाखा में आते हुए नॉमिनेशन पेपर जमा कराकर नहीं जाए, सिर्फ वहीं जमा कराए जहां आप आरओ या एआरओ बैठे हुए हैं और ये 11 से 3 बजे की अवधि में ही होगा। अगर कोई भी व्यक्ति 3 बजे से पहले दो बजकर पचपन मिनट पे अगर आ जाते हैं तो वैसी स्थिति में उनका नॉमिनेशन पेपर लिया जाएगा। प्रत्येक दिन 3 बजे दरवाज़ा कार्यालय का बंद किया जाएगा। नॉमिनेशन पेपर सही भरने के लिए जो आवश्यकता है वह है कि नॉमिनेशन पेपर या तो कैंडिडेट द्वारा भरा जाए या उसके प्रस्तावक द्वारा ही भरा जाए। किसी भी तरह से ये बाई पोस्ट नहीं भेजा जाएगा या किसी अन्य व्यक्ति के द्वारा नहीं भेजा जाएगा। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, या तो कैंडिडेट के द्वारा भरा जाएगा या फिर उसके प्रस्तावक के द्वारा ही भरा जाएगा। जो हमारे प्रिस्क्राइब्ड प्लेस हैं उसी प्लेस पे ही ये नॉमिनेशन पेपर जमा कराया जा सकता है। इस पर साइन जो है वो प्रत्याशी के द्वारा किए जाएंगे और प्रिस्क्राइब्ड नंबर ऑफ प्रपोजर के द्वारा किए जाएंगे। यहाँ पर प्रिस्क्राइब्ड नंबर ऑफ प्रपोजर को समझने की आवश्यकता है। जो पार्टियों के प्रत्याशी हैं उनके द्वारा राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त दल जो हैं और राज्य के मान्यता प्राप्त दल हैं उनको सिर्फ एक प्रस्तावक की आवश्यकता है और बाकी सभी को 10 प्रस्तावकों की आवश्यकता होगी। ये नॉमिनेशन पेपर किसी भी पब्लिक हॉलीडे पे नहीं लिया जा सकेगा। जो रिकॉग्नाइज पार्टी है उनको एक प्रस्तावक की आवश्यकता होगी, किसी भी अन्य कैंडिडेट के लिए 10 प्रस्तावकों की आवश्यकता होगी। रिकॉग्नाइज पार्टी से यहाँ पर आशय है नेशनल पार्टी या फिर राज्य की जो रिकॉग्नाइज पार्टी है जो उसी राज्य के लिए जिस राज्य में चुनाव हो रहा है वहाँ उस राज्य के लिए जो रिकॉग्नाइज पार्टी है। अन्य राज्य, यहाँ पर यह ध्यान देना है कि दूसरे राज्य की स्टेट रिकॉग्नाइज पार्टी को ये मान्य मान्यता नहीं, इस नहीं दी जाएगी कि वो एक प्रस्तावक के आधार पर नॉमिनेशन पेपर भरें। फिर से मैं ये बताना चाहूँगा कि अगर कोई पार्टी दूसरे राज्य में मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल है और वो किसी अन्य राज्य के चुनाव में नॉमिनेशन पेपर उनके प्रत्याशी भर रहे हैं तो उनको 10 प्रस्तावक ही आवश्यक होंगे। प्रपोजर के लिए ये मूल शर्त है कि वह उसी कंस्टिट्यूएंसी का मतदाता होना चाहिए जिस कंस्टिट्यूएंसी के लिए चुनाव हो रहा है। कैंडिडेट के लिए यह आवश्यक नहीं है, कैंडिडेट दूसरे कंस्टिट्यूएंसी का हो सकता है, परंतु प्रस्तावक के लिए आवश्यक है कि वह उसी कंस्टिट्यूएंसी का मतदाता हो। इलिटरेट पर्सन के लिए ध्यान देंगे, जो प्रस्तावक, ऐसे प्रस्तावक जो हस्ताक्षर नहीं कर सकते, वो अपना थंब इम्प्रेशन नामांकन पत्र में लगा सकते हैं। थंब इम्प्रेशन लगाने के लिए एक ऐसे अधिकारी की आवश्यकता होगी जो उनके थंब इम्प्रेशन को सर्टिफाई करें। ये भारत निर्वाचन आयोग से मान्यता प्राप्त ऐसे अधिकारी जो एसडीओ रैंक से नीचे के स्तर के न हो, वो ही हो सकते हैं। सामान्यतः आरओ को ही यह कार्य देखना चाहिए और आरओ को अपने सामने प्रस्तावकों को बुला करके उनके थंब इम्प्रेशन लेने चाहिए। यहाँ यह ध्यान देने की बात है कि निर्दलीय प्रत्याशियों के लिए 10 प्रस्तावकों की आवश्यकता होती है, परंतु नियम यह कहता है कि किसी भी समय पाँच से अधिक लोग आरओ के कक्ष में प्रवेश नहीं कर सकते। ऐसी स्थिति पे उनको चार-चार के ग्रुप में लाकर उनके अंगूठे के निशान लिए जाने चाहिए। थंब इम्प्रेशन मैंने आपको ये बात बता दी कि इसको ग्रुप में ही लेकर के आएँगे और या तो आरओ के कक्ष में होगा या फिर एसडीओ के पास में, जो इसके लिए विशेष रूप से नियुक्त किए जाएँगे उनके पास ही यह कार्य होगा। रिजर्व कंस्टिट्यूएंसी के लिए दो तीन बातें विशेष ध्यान देने की बात है। सबसे पहला कि कैंडिडेट को उसी राज्य में, जिस राज्य में चुनाव हो रहे हैं, उस राज्य की जो अनुसूचित जाति जनजाति की सूची है, उस सूची के अनुसार किसी जाति का होना आवश्यक है। साथ-साथ उनके पास में प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। वह प्रमाण पत्र जो ऐसे अथॉरिटी का जो उस S C S T status के लिए उनके पास प्रमाण पत्र होना आवश्यक है, क्योंकि दो बातें हैं। सबसे पहले कि अगर वो एस सी एस टी अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग के हैं तो वैसी स्थिति में उनको नॉमिनेशन की जो राशि है वो राशि आधी देनी होगी और साथ-साथ वो उस सीट से भी लड़ सकेंगे। तो ऐसी स्थिति में साथ-साथ स्क्रूटनी के दौरान आपत्तियां भी आ सकती हैं कि ये संबंधित जाति के हैं या नहीं, इसलिए यह प्रारंभ से आवश्यक है कि उनसे ये प्रमाण पत्र ले लिया जाए। और स्क्रूट जब हम उनको चेकलिस्ट देते हैं, चेकलिस्ट में भी मेंशन कर देना चाहिए। अगर उन्होंने जाति प्रमाण पत्र सबमिट नहीं किया है तो उनको जाति प्रमाण पत्र सबमिट करने के लिए इस बात का उल्लेख चेकलिस्ट में जरूर कर देना चाहिए। ये ध्यान देना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति भारत किसी शासकीय नौकरी से डिस, डिसमिस किया गया है तो वैसी स्थिति पे वो चुनाव लड़ने के पात्र नहीं होंगे जब तक कि वो भारत निर्वाचन आयोग से इस आशय का प्रमाण पत्र न लाएं कि उन्हें करप्शन या देशद्रोह के किसी कारण से शासकीय नौकरी से निकाला नहीं गया है। फिर से मैं इस बात को रिपीट करूँगा कि अगर किसी व्यक्ति को शासकीय सेवा से विगत पाँच वर्षों के अंदर बर्खास्त किया गया है तो ऐसी स्थिति पे यह उनकी ज़िम्मेदारी है कि वह ईसीआई से यह प्रमाण पत्र लेकर के आएँ कि उनकी बर्खास्तगी दो विषयों पर करप्शन तथा दूसरा देशद्रोह, इस आधार पर नहीं की गई है। अगर कोई प्रत्याशी उस विधानसभा का मतदाता न हो जिस विधानसभा में वह चुनाव लड़ना चाहता है तो वैसी स्थिति पे उनको, उसको अपने फॉर्म के साथ साथ certified extract of entries in relevant roll प्रस्तुत करना पड़ेगा। अर्थात जिस विधानसभा में की मतदाता सूची में उनका नाम है, उस मतदाता सूची के सर्टिफाइड कॉपी उनको अपने नॉमिनेशन पेपर के साथ प्रस्तुत करना पड़ेगा। यह मैंडेटरी है। अगर ये दस्तावेज़ प्रस्तुत नहीं किए जाते हैं तो ऐसी स्थिति में नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि हमको जब नॉमिनेशन पेपर आरओ रिसीव करते हैं तो वैसी स्थिति पे कैंडिडेट को छोटी छोटी जो गलतियाँ हैं उसके बारे में लगातार आगाह करते जाना है ताकि नॉमिनेशन पेपर अधिक संख्या में रिजेक्ट ना हो। लेकिन इस, इसीलिए चेकलिस्ट का भी उल्लेख भारत निर्वाचन आयोग द्वारा किया गया है कि नॉमिनेशन पेपर में जो जो त्रुटियाँ हैं उसका उल्लेख करते हुए चेकलिस्ट में उनको पहले से सूचित कर दिया जाए ताकि बाद में इलेक्शन पिटीशन की नौबत कम से कम आए। एफिडेविट की बात है, पहले एफिडेविट लिए जाते थे, दो एफिडे एक एफिडेविट होता था, अब एफिडेविट फॉर्म 26 में एफिडेविट दिया जाना है। इसको फिर से संशोधित कर दिया गया है। एफिडेविट नॉमिनेशन पेपर के साथ तीन बजे तक के जमा कराया जाना है, अंतिम तारीख तक के। एफिडेविट अगर कोई व्यक्ति अपना एफिडेविट जमा नहीं करते हैं तो उनको तीन बजे तक का समय दिया जा सकता है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति गलत एफिडेविट जमा करते हैं तो उनको स्क्रूटनी के समय तक अब सही एफिडेविट जमा करने का समय दिया जा सकता है। ध्यान देंगे, अगर कोई एफिडेविट जमा नहीं करते हैं तो ऐसी स्थिति पे अंतिम समय सीमा नॉमिनेशन पेपर जमा करने की अंतिम तिथि को तीन बजे तक की होगी। लेकिन अगर कोई व्यक्ति एफिडेविट जमा कर देते हैं परंतु सही एफिडेविट जमा नहीं करते हैं तो वैसी स्थिति पे स्क्रूटनी के पूर्व तक वो अपना एफिडेविट जमा कर सकते हैं। एफिडेविट के सभी कॉलम भरे होने चाहिए, कोई भी कॉलम अधूरा नहीं रहेगा। यहाँ यह ध्यान देने लायक बात है कि आप एफिडेविट नोटरी के समक्ष सत्यापित किया जाता है। अगर कोई कॉलम अधूरा है तो आपके पास यह अधिकारिता नहीं है कि आप उस कॉलम को अपने समक्ष पूर्ण कराएँ। आपको उनको यही समझाना पड़ेगा कि वो अपना एफिडेविट जो है वो फिर से नोटरी से करेक्ट करा करके वापस लेते हुए आए। एडिशनल एफिडेविट की बात पहले थी, अब वर्तमान में एडिशनल एफिडेविट समाप्त हो चुके हैं और एडिशनल एफिडेविट और पूर्व जो पुराना एफिडेविट था अब दोनों को जोड़ा जा चुका है। यहाँ पर ये ध्यान देना है कि एडिशनल एफिडेविट जो था उसमें तीन चार बातें पूछी जाती थी, वो सब अब पहले फॉर्म 26 में जोड़े जा चुके हैं, जिसमें रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर और टेलीफोन के संबंध, बिल के संबंध में जानकारी होती थी कि अगर कोई कैंडिडेट किसी भी सरकारी मकान में पिछले 10 वर्षों में रह, रहा है तो उसको अपने मकान के किराए, बिजली के बिल, पानी के बिल और टेलीफोन के बिल के संबंध में जानकारी देनी पड़ेगी। यह जानकारी पिछले 10 वर्षों की होनी चाहिए। ये ध्यान देने की बात है कि बहुत से ऐसे प्रत्याशी होते हैं जो शासकीय मकानों में रहते हैं, बहुत से शासकीय कर्मचारी भी अगर चुनाव लड़ते हैं तो वैसी स्थिति पे पिछले 10 साल में वो जहाँ जहाँ रहे हैं वहाँ वहाँ से उनको ये उन, उन, उनकी ये जानकारी उनके एफिडेविट में रहनी चाहिए। ये ध्यान देना है कि non furnishing of affidavit is defect of substantial character. हमको हमेशा ये ध्यान देना है कि कौन-कौन सी चीज़ें सब्सटेंशियल कैरेक्टर की है और कौन-कौन सी चीज़ें नॉन सब्सटेंशियल कैरेक्टर की है। इसका आशय भी फिर से समझना चाहिए कि नॉन सब्सटेंशियल कैरेक्टर का अर्थ आशय वह है कि ऐसी गलतियाँ जिसके आधार पर नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट नहीं किया जाएगा, लेकिन डिफेक्ट ऑफ सब्सटेंशियल कैरेक्टर का आशय है कि इस, इस अगर ऐसी कोई गलती नॉमिनेशन पेपर के साथ की गई है तो वैसी स्थिति पे नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट किया जा सकता है। क्लेरिफिकेशन, एफिडेविट टू बी जो नोटरी, नोटरी जो है राज्य के, उनके सामने या ओथ कमिश्नर के सामने या मजिस्ट्रेट ऑफ फर्स्ट क्लास हैं, इनके सामने ये नोटरी बनाई जाएगी। नोटरी टाइप एफिडेविट जो है वो टाइप किया हुआ भी हो सकता है और साथ-साथ उसको हाथ से पेन से लिखा भरा हुआ भी हो सकता है। दोनों ही स्थिति पे कोई गलती उस पर नहीं है, परंतु एफिडेविट का कोई भी कॉलम खाली नहीं होना चाहिए। अगर नोट, मैंने आपको पहले ही कहा कि अगर कोई एफिडेविट जमा नहीं करते हैं तो उनको चेकलिस्ट पे इस बात की सूचना देनी है कि आपने एफिडेविट जमा नहीं कराया है। ये जो एफिडेविट जमा होगा इसकी एक कॉपी नोटिस बोर्ड में लगेगी, आरओ के नोटिस बोर्ड में, और अगर एआरओ है तो उनके भी नोटिस बोर्ड में लगेगी। यदि आरओ और एआरओ दोनों का कार्यालय संबंधित विधानसभा की बाउंड्री के बाहर हो, वैसी स्थिति पे संबंधित विधानसभा के प्रोमिनेंट स्थानों पर भी इस एफिडेविट को चस्पा किया जाना है। यह, यह ध्यान देना है कि सामान्यतः अधिकांश स्थानों पे कलेक्ट्रेट में सभी आरओ जो हैं एक साथ बैठते हैं और बहुत से विधानसभा क्षेत्र से वह आरओ कार्यालय बाहर होता है। ऐसी स्थिति में विधानसभा क्षेत्र के अंदर किसी शासकीय कार्यालय में उसका प्रकाशन किया जाना आवश्यक है। यह बात भी ध्यान देना है कि अगर कोई भी व्यक्ति एफिडेविट की मांग करते हैं तो उनको फ्री ऑफ कॉस्ट एफिडेविट उपलब्ध कराया जाना है। साथ साथ इसे सीओ की वेबसाइट पे 24 घंटे के भीतर अपलोड किया जाना है। यदि यह कोई दूसरा व्यक्ति आकर के यह एफिडेविट प्रस्तुत करता है कि प्रत्याशी द्वारा प्रस्तुत किया गया एफिडेविट गलत है, तो ऐसी स्थिति पे काउंटर एफिडेविट को भी नोटिस बोर्ड में चस्पा किया जाना है। आरओ को एफिडेविट के किसी भी प्रविष्टि के संबंध में इंक्वायरी का कोई अधिकार नहीं है, इसलिए आरओ को इस इस आरओ को सिर्फ एफिडेविट के संबंध में यह जानकारी देखनी है कि एफिडेविट के सभी कॉलम भरे हुए हैं कि नहीं, किसी कॉलम पे नॉट एप्लीकेबल तो नहीं लिखा हुआ है। अगर उसका प्रश्न का प्रश्न का मूल उत्तर नहीं है तो वैसी स्थिति पे आगे के उत्तर नॉट एप्लीकेबल हो सकते हैं, परंतु किसी भी प्रश्न का मूल उत्तर नॉन एप्लीकेबल नहीं हो सकता। जैसा अगर कोई प्रश्न पूछा गया है एफिडेविट में कि क्या आपको किसी अपराध में दोषी ठहराया गया है, तो यहाँ पर इस सवाल का जवाब या तो हाँ होगा या नहीं होगा। इसका जब सवाल का जवाब नॉट एप्लीकेबल या एन ए नहीं हो सकता, क्योंकि एप्लीकेबल ये हर व्यक्ति के ऊपर है कि उसके उसके ऊपर किसी प्रकार का अपराध है या नहीं है। अगर उसमें सब सेकेंडरी क्वेश्चंस आते हैं कि यदि अपराध दर्ज किया गया है तो विवरण दीजिए, तो अगर वह ऊपर लिखते हैं कि नहीं कोई अपराध दर्ज नहीं किया गया है, तो फिर नीचे वो नॉट एप्लीकेबल लिख सकते हैं। इसलिए नॉट एप्लीकेबल वाले पॉइंट पे भी ध्यान दीजिएगा। हमको ये भी ध्यान देना है कि एफिडेविट पे मूलतः तो हम ये कहते हैं कि हमको एफिडेविट पे ज़्यादा कुछ भी इंक्वायरी नहीं करनी है, परंतु उन बिंदुओं की इंक्वायरी हमको ज़रूर करनी है जो उसको डिस्क्वालीफाई करते हैं। क्योंकि अगर कोई व्यक्ति अपने शपथ पत्र में ही यह जानकारी दे रहा है कि उसको इस अपराध में इतने वर्ष की सज़ा हुई है और किसी प्रकार का स्टे उसके पास नहीं है, तो यह उसका नॉमिनेशन पेपर उसके स्वयं के एफिडेविट के आधार पर निरस्त किया जा सकता है। इसलिए कृपया ध्यान देंगे कि एफिडेविट को भी आप जरूर ध्यान से एक बार पढ़ेंगे। हाँ, सभी प्रत्याशियों को अपने नॉमिनेशन पेपर के साथ में अब नए नियमों के अनुसार फोटोग्राफ जमा कराने हैं, आ, क्योंकि जो बैलेट पेपर है, बैलेट पेपर में भी कैंडिडेट का फोटोग्राफ लगाया जाना है। तो ये photograph two centimetre by two point five centimetre का स्टैम्प साइज रिसेंट फोटोग्राफ होना चाहिए। ये फोटोग्राफ बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि विगत चुनावों में यह देखा गया है कि गलत फोटोग्राफ देने के कारण जो ईवीएम मशीन में फो, फ़ोटो आए हैं वो फ़ोटो काफ़ी धुंधले आए हैं और बाद में वही लोग ऑब्जेक्शन कर रहे थे कि हमारे फ़ोटो को गलत लगाया गया है। इसलिए जो नियम नियम दिए गए हैं आरओ बुक में फ़ोटो लेने के, उसी नियम के अनुरूप फ़ोटोग्राफ्स लिए जाएँ। जब भी आप नॉमिनेशन पेपर लेंगे उसका प्राइमरी प्राइमरी एग्जामिनेशन ज़रूर करें कि उसमें सारी जानकारियाँ भरी गई हैं। क्लरिकल एरर, अगर नाम में किसी प्रकार का क्लरिकल एरर है तो इसको वहीं पर सुधरवाया जा सकता है या आप इग्नोर भी कर सकते हैं। सिर्फ छोटी मोटी लिपिकीय त्रुटि के आधार पर किसी का नाम निर्देशन पत्र निरस्त नहीं किया जाना है। ये हमेशा ध्यान देंगे कि नाम निर्देशन पत्र लो, लोगों, अगर कोई चुनाव लड़ना चाहता है तो यह, यह निर्धारित करने का मूल अधिकार कि कौन व्यक्ति चुनाव जीतेगा यह वहाँ की मतदाता को है। इसलिए आरओ को यथासंभव यह ध्यान देना चाहिए कि सभी नॉमिनेशन पेपर जो हैं सही ढंग से अगर भरे गए हैं तो वो चुनाव में उनका नाम विधिमान्य नाम निर्दिष्ट अभ्यर्थियों की सूची में आए। इसलिए अगर कोई त्रुटिवश गलत जानकारी गलत भर रहे हैं तो उनको समझाने का अधिकार आपके पास पूर्णतः विद्यमान है। फॉर्म ए बी का ध्यान देंगे, जो मैंने आपको पहले कहा कि रिकॉग्नाइज पार्टी, भारत में जो पार्टियाँ हैं उन सभी पार्टियों को अगर अपने प्रत्या अपने पार्टी के नाम से प्रत्याशियों को चुनाव में खड़ा कराना है तो ऐसी स्थिति पे उनको फॉर्म ए और फॉर्म बी जमा कराना पड़ता है। सिंबल अलॉटमेंट ऑर्डर के अनुसार फॉर्म ए और बी होता है। सिंबल अलॉटमेंट ऑर्डर 1968, इसके अनुसार फॉर्म ए और बी। फॉर्म ए में पार्टी के अध्यक्ष या सचिव यह तय करते हैं कि उनके पार्टी की तरफ से फॉर्म बी जारी करने के लिए अथराइज सिग्नेटरी कौन होंगे, अर्थात पार्टी जिस प्रत्याशी को संबंधित विधानसभा क्षेत्र में चुनाव में लड़वाना चाहती है उसके लिए जो फॉर्म बी जारी होगा उस फॉर्म बी में हस्ताक्षर करने वाले अधिक, अधिक, का अधिकार किसको दिया जाएगा, ऑथराइज सिग्नेटरी का। ये फॉर्म ए है और फॉर्म बी में ऑथराइज सिग्नेटरी फिर उस विधानसभा क्षेत्र के लिए प्रत्याशी को नामांकित करते हैं। तो फॉर्म बी और फॉर्म ए दोनों ही दोनों और ओरिजिनल में स्याही से भरा हुआ जमा होना चाहिए आरओ के पास में। और यह इस फॉर्म ए भी जमा करने की अंतिम समय सीमा नॉमिनेशन फाइल करने की अंतिम तिथि को तीन बजे तक की है। दोनों आरओ के पास जमा होंगे, दोनों इंक से जमा होने हैं, भरे हुए फोटोकॉपी किसी भी हालत पे नहीं लिया जाएगा, फैक्स या ईमेल से भी फॉर्म ए भी नहीं लिया जाएगा। यह ध्यान देंगे कि अगर कोई पार्टी किसी को फॉर्म बी जारी कर देती है तो उस फॉर्म बी को निरस्त करने के लिए भी पार्टी के पास में अधिकार है और वह फिर फिर से फ्रेश फॉर्म भी जारी कर सकते हैं। आ, लेकिन उनको पहला जो उन्होंने जारी किया है उसे निरस्त करते हुए दूसरा फॉर्म भी जारी करना पड़ेगा। लेकिन फिर यहाँ पर ध्यान देना है कि अगर कोई पार्टी किसी दो व्यक्ति को फॉर्म भी जारी कर देती है तो ऐसी स्थिति पे किसका फॉर्म भी मान्य होगा, यह एक बहुत ही गंभीर प्रश्न आरओ के समक्ष उत्पन्न हो जाता है, क्योंकि दो लोगों ने नॉमिनेशन पेपर भरा है और दोनों ने ही फॉर्म भी जमा किए हैं। ऐसी स्थिति पे यह नहीं देखा जाएगा कि किसको नॉमिने फॉर्म बी पार्टी ने पहले जारी किया है या किसको बाद में जारी किया गया है किया है। सिर्फ ये देखना है कि किसका नॉमिनेशन पेपर आरओ के पास पहले आया है। इसीलिए यह व्यवस्था की गई है शुरू से कि आपको जैसे ही कोई भी नॉमिनेशन पेपर आएगा उस नॉमिनेशन पेपर पे संक्रमांक और नॉमिनेशन पेपर प्राप्त होने की तारीख और समय जरूर लिखना है, ताकि अगर इस तरह की कोई बात आ, आए कि किसका फॉर्म भी एक्सेप्ट होगा, होगा तो वैसी स्थिति पे आप देख सके कि किसने पहले अपना नॉमिनेशन पेपर जमा कराया है। ये फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि किसने पहले अपना फॉर्म भी जमा किया गया कराया है, यह इशू नहीं है। किसने पहले नॉमिनेशन पेपर जमा कराया है यह इशू होगा। ओथ एफर्मेशन के बारे में ध्यान देंगे कि किसी भी प्रत्याशी को ओथ एफर्मेशन लेना आवश्यक है और ओथ एफर्मेशन जो है वो वह तभी ले सकते हैं जब पहले नॉमिनेशन पेपर जमा हो जाए। नॉमिनेशन पेपर जमा करने का के लिए प्रत्याशी को आना जरूरी नहीं है, क्योंकि कई बार प्रत्याशी जेल में हो सकते हैं, प्रत्याशी हॉस्पिटल में हो सकते हैं, प्रत्याशी विदेश में हो सकते हैं, प्रत्याशी डिटेंशन सेंटर में हो सकते हैं। तो इन सब परिस्थितियों के लिए उनके प्रस्तावक जो है वो नॉमिनेशन पेपर को जमा करा सकते हैं आरओ के पास आकर के, परंतु प्रत्याशी को नॉमिनेशन पेपर जमा कराने के बाद अपना ओथ लेना पड़ेगा, वो ओथ पहले नहीं ले सकते किसी भी हालत में। नो, यहाँ, यहाँ यह ध्यान देना है कि ओथ लेना और एफिडेविट करना दोनों अलग-अलग चीज़ है। एफिडेविट पहले भी करा सकते हैं, परंतु ओथ किसी भी परिस्थिति में पहले नहीं हो सकता। ओथ नॉमिनेशन पेपर जमा होने के बाद ही होगा। तो अगर आ, कोई प्रस्तावक ओथ जमा कर नॉमिनेशन पेपर जमा कराते हैं तो बाद में प्रत्याशी जो है किसी दूसरी अथॉरिटी के समक्ष ओथ लेते हुए स्क्रूटनी की तिथि को के पहले की मध्य रात्रि तक ओथ लेने का सर्टिफिकेट जमा करा सकते हैं। मैं फिर से कहना चाहूँगा, स्क्रूटनी की तारीख के पहले वाली रात को अर्धरात्रि तक ओथ का सर्टिफिकेट जमा कराया जा सकता है। ओथ लेने के लिए अलग-अलग स्थान नियत किए गए हैं। अगर कोई प्रत्याशी स्वयं नॉमिनेशन पेपर जमा कराते हैं तो वो आरओ के समक्ष में ओथ ले सकते हैं। अगर कोई प्रत्याशी जेल में है तो वैसी स्थिति में वे जेल सुपरिटेंडेंट के समक्ष अपना ओथ ले सकते हैं। अगर कोई प्रत्याशी हॉस्पिटल में है तो वो हॉस्पिटल सुपरिटेंडेंट के समक्ष अपना ओथ ले सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति विदेश में है तो वो एम्बेसी में जा करके जो भारत के एम्बेसी के जो अधिकारी हैं उनके समक्ष भी ओथ ले सकते हैं। ये ओथ प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में ही लेना है और ओथ को किसी भी व्यक्ति को जोर से पढ़कर ओथ लेना है, सिर्फ हस्ताक्षर करने से ओथ लेना माना नहीं जाएगा, चाहे वह कोई भी प्रत्याशी हो। उनको जब आपके सामने वो ओथ लेंगे तो आप उनको बोलकर अपने साथ पढ़ाएंगे और तब उन वो शपथ लेंगे। अगर कोई व्यक्ति शपथ लेने से इनकार करते हैं तो ऐसी स्थिति पे उनका नॉमिनेशन पेपर निरस्त कर दिया जाएगा। साथ साथ onus is on candidate to produce certificate of oath certificate. अगर कोई प्रत्याशी आपके समक्ष ओथ नहीं लेते हैं और किसी अन्य प्राधिकारी के समक्ष ओथ लेते हैं तो ऐसी स्थिति पे यह प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने का दायित्व कि उन्होंने ओथ लिया है, यह प्रत्याशी के ऊपर होगा। अगर इसीलिए ये बात भी ध्यान देनी है कि जब भी आप किसी भी प्रत्याशी को शपथ दिलाएंगे तो उनको कृपया जरूर यह प्रमाण पत्र दें कि उन्होंने आपके समक्ष शपथ लिया है, चाहे वह इस बात की मांग करें या न करें, परंतु आपको इस बात का प्रमाण पत्र उनको देना है। क्योंकि अगर आपने उनसे ओथ करा लिया और कल स्क्रूटनी के समय यह आपत्ति आई कि ओथ नहीं लिया गया था, तो ऐसी स्थिति पे वो प्रमाण पत्र प्रस्तुत नहीं कर सकेंगे, लेकिन उन्होंने ओथ आपके सामने लिया था, तो वैसी स्थिति में किसी भी प्रकार के विवाद से बचने के लिए हर व्यक्ति को जो आपके सामने शपथ लेते हैं उनको उनका प्रमाण पत्र जरूर प्रदान करेंगे। जब भी आप किसी का नॉमिनेशन पेपर प्राप्त करेंगे तो आपको क्या-क्या करना है इस बात को ध्यान देना है। सबसे पहले आपके पास कोई भी नॉमिनेशन पेपर प्रस्तुत होता है तो आप उस पर प्रस्तुत करने की तारीख, समय लिखें और अपना हस्ताक्षर करें, यह सबसे ज़रूरी है। इसके बाद इस पे रनिंग सीरियल नंबर डाला जाएगा। रनिंग सीरियल नंबर हर नॉमिनेशन पेपर में डाला जाएगा। यहाँ यह ध्यान देना है कि अगर कोई व्यक्ति चार नॉमिनेशन पेपर जमा कराते हैं तो उनको चारों नॉमिनेशन पेपर के लिए एक, दो, तीन, चार सीरियल नंबर दिए जाएंगे। इसके तुरंत बाद अगर कोई व्यक्ति आकर के दो नॉमिनेशन पेपर जमा कराते हैं तो उनको पाँच और छः नंबर दिया जाएगा। फिर अगर एक प्रत्याशी आकर चार नॉमिनेशन पेपर जमा कराते हैं तो उनको सात, आठ, नौ, दस जमा दिया जाएगा। इस तरह नॉमिनेशन पेपर का क्रमांक होगा, न कि प्रत्याशी का क्रमांक होगा। साथ साथ आपको यहाँ पर यह करना है कि नॉमिनेशन पेपर का जो भाग छः है वो भरना है और भरते हुए उसको प्रत्याशी को या उसके प्रस्तावक को पावती के रूप में वापस करना है। साथ साथ इसमें आपको यह ध्यान देना है कि जो भाग छः है या फिर न ही भाग छः में और न ही भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी जारी नोटिफिकेशन में सिंबल अलॉटमेंट का टाइम, डेट और वेन्यू का उल्लेख रहता है। ऐसी स्थिति पे हमारे लिए यह आवश्यक है कि हम एक अलग से जानकारी सभी प्रत्याशी को दें कि सिंबल अलॉटमेंट कितने तारीख को कितने बजे और कहाँ पर किया जाएगा। तो इसलिए कृपया इस बात का ध्यान देना न भूलें। साथ साथ आपको जब आप उनको उनको फॉर्म छः में पावती देते हैं तो उनको एक चेकलिस्ट प्रदान करेंगे। चेकलिस्ट की प्रति आपको आरओ बुक में आपकी आरओ बुक में मौजूद है। चेकलिस्ट में इस बात का उल्लेख होना चाहिए कि कौन-कौन से दस्तावेज आपके पास जमा नहीं कराए गए हैं। यह फिर उल्लेख करना चाहूँगा मैं कि चेकलिस्ट में की दो प्रतियां आप बनाएंगे। चेकलिस्ट की दोनों प्रति में आप भी साइन करेंगे और उनसे भी साइन कराएंगे, क्योंकि यह इस बात की पुष्टि हो जानी चाहिए कि आपने उनको चेकलिस्ट दिया था और उन्होंने चेकलिस्ट रिसीव किया था, क्योंकि कल को अगर स्क्रूटनी के समय आपत्ति आती है या उनका नॉमिनेशन पेपर में इस प्रकार की त्रुटियां होती है जिससे वो उसे निरस्त किया जा सके, तो ऐसी स्थिति पे किसी भी प्रकार के इलेक्शन पिटीशन पर आपका पक्ष भी मजबूत रह सके। यह ध्यान देने की बात है कि पूरे चुनाव प्रक्रिया के दौरान आरओ का निर्णय अंतिम निर्णय है। आरओ के निर्णय के ऊपर किसी भी अधिकारी का कोई भी निर्णय नहीं हो सकता, सिर्फ इलेक्शन पिटीशन ही हो सकता है, वह भी पूरे चुनाव प्रक्रिया के बाद। इसलिए आपको किसी भी प्रकार की गलती नहीं करनी चाहिए और गलती नहीं करने के लिए भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा आपको जो जो निर्देश दिए जाते हैं उनका पालन करना जरूरी है। सबसे पहले आपको लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, conduct of election rule, symbol allotment order और भारत निर्वाचन आयोग द्वारा समय समय पर जारी निर्देशों, इन सभी का पालन करना चाहिए। मैंने आपको जो ऑर्डर में अभी सभी कानूनों के का बताया, ये इसकी जो वरीयता भी इसी क्रम में होगी। अर्थात अगर कोई निर्देश है और कोई एक्ट में कोई बात है तो निश्चित रूप से जो एक्ट की बात है वही मान्य होगी। निर्देश जो हैं वो समय समय पर जारी किए जाते हैं, लेकिन एक्ट से ऊपर कोई भी निर्देश नहीं हो सकता। आ, कैंडिडेट से हमको यह भी जानकारी लेनी है कि वो अपना नाम मतपत्र में क्या लिखाना चाहते हैं, या ध्यान देंगे कि मतपत्र में नाम जो उन्होंने नॉमिनेशन पेपर में भरा है यह तो आएगा, इसके साथ साथ अगर वो कुछ लिखाना चाहते हैं तो वह आप ब्रैकेट में लिखवा सकते हैं। आयोग के द्वारा जो नए निर्देश दिए गए हैं, आरओ बुक में इस बात का क्लियर उल्लेख है कि आप उनसे इस बात की जानकारी लेंगे, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि जो वो लिखवाना चाहते हैं उसका तर्क क्या है। तो सिर्फ उनके कह देने से कोई चीज़ें आगे पीछे नहीं जोड़ी जा सकती, यह क्लियर करना पड़ेगा। साथ साथ आपको स्पेसिमेन सिग्नेचर कैंडिडेट का ज़रूर लेकर के रखना है अलग से रजिस्टर में, क्योंकि जिस दिन मतदान होगा उस दिन मतदान केंद्रों में पोलिंग एजेंट नियुक्त किए जाएंगे। पोलिंग एजेंटों के जो हस्ताक्षर को पोलिंग एजेंट जो अपना अधिकार पत्र लेकर के आएंगे उसमें प्रत्याशी का हस्ताक्षर रहेगा। प्रत्याशी के हस्ताक्षर का ही मिलान हमारे पीठासीन अधिकारी करेंगे, इसलिए हमको सभी प्रत्याशियों का स्पेसिमेन सिग्नेचर लेना आवश्यक है। जब हम नॉमिनेशन पेपर लेंगे तो तब हम इलेक्शन एक्सपेंडिचर से संबंधित day to day account register जो देना है वो उनको प्रदान करेंगे। साथ साथ 127 एक का एक्सट्रैक्ट 127 के बारे में आपको ज्ञात होगा, जो प्रिंटिंग प्रेस से पैम्पलेट पोस्टर छपवाए जाते हैं उसके संबंध में जो कानून है उस कानून की जानकारी सभी प्रत्याशी को दी जाएगी। यह जो उन्होंने शपथ लिया है उस शपथ की जानकारी भी दी ली जाएगी। चेकलिस्ट उनको ज़रूर देना है। चेकलिस्ट में अगर आप चेकलिस्ट में किसी चीज़ का उल्लेख नहीं करेंगे तो बाद में आप उस उनको इस बात के लिए दबाव नहीं डाल सकते कि आपने ये कागज़ पहले नहीं दिया था। इसलिए कृपया ध्यान दें कि जब किसी का फॉर्म लेते हैं तो भले थोड़ी देर कर लें, परंतु उनको चेकलिस्ट ज़रूर दें। चेकलिस्ट चेकलिस्ट में जिन चीज़ों का उल्लेख करना है वह है कि एफिडेविट के सभी कॉलम भरे हुए हैं कि नहीं। अगर कॉलम भरे हुए हैं तो उनको बता देंगे। साथ साथ अगर प्रत्याशी उस मतदान विधानसभा से बाहर के हैं तो certified extract of electoral roll जमा किए हैं कि नहीं, फॉर्म ए भी उन्होंने जमा किया है कि नहीं, यदि वो पॉलिटिकल पार्टी से संबंधित हैं, कास्ट सर्टिफिकेट जमा कराया है कि नहीं, सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा है कि नहीं, ओथ एफर्मेशन जमा है कि नहीं। इस तरह ये सारी चीज़ें पहले राइट लगानी है। इसके बाद आपको यह उल्लेख करना है कि कौन-कौन से दस्तावेज उन्होंने नहीं जमा कराए हैं और उन दस्तावेजों को जमा करने की समय सीमा कब तक है। इस बात का उल्लेख करते हुए आपको दो प्रति में चेकलिस्ट भरना है और दोनों प्रतियों में आप खुद भी हस्ताक्षर करेंगे और उनसे भी हस्ताक्षर कराएँगे, एक प्रति उनको देंगे, एक प्रति आप अपने पास रखेंगे। यहाँ यह ध्यान देना है कि कौन सी चीज़ कब तक जमा करना है, यह स्पष्ट होना चाहिए। जो शपथ पत्र है फॉर्म 26 वो तीन बजे तक नॉमिनेशन लिए जाने की अंतिम तिथि को तीन बजे तक की है। हाँ यदि और अगर कोई व्यक्ति गलत नॉमिनेशन फॉर्म ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स दिए हुए हैं तो वैसी स्थिति पे वो स्क्रूटनी तक जमा कर सकते हैं। ओथ जो है वो उसके लिए भी ओथ का समय सीमा मैंने आपको बता दिया है कि स्क्रूटनी के पहले रात तक ओथ का सर्टिफिकेट प्रस्तुत करने का अधिकार प्रत्याशी के पास है। Certified extract of electoral roll scrutiny के समय तक जमा कराया जाना है। Security deposit before filing of nomination paper और at the time of filing of nomination paper है, तो इसलिए इसको सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए बाद में समय नहीं दिया जा सकता कि वो स्क्रूटनी तक दें, ये पहले से उनको जमा कराना है। एक्नॉलेजमेंट उनको प्रदान करना है। जो अन्य दस्तावेज उनको हम हैंडओवर करेंगे वो मैंने आपको बताया है कि डे टू डे अकाउंट की जानकारी देंगे, वन ट्वेंटी सेवन ए की जानकारी उनको प्रदान करेंगे। प्रतिदिन जो नॉमिनेशन पेपर जमा हो रहे हैं उसकी जानकारी फॉर्म थ्री ए में रोज बाहर लगाया जाएगा। अगर ये ध्यान देना है कि अगर कहीं पर एआरओ अलग स्थान पर बैठ के नॉमिनेशन पेपर जमा कर रहे हैं तो वैसे स्थिति पे दोनों को मिलाते हुए फिर से डेली बेसिस पे फॉर्म थ्री ए जमा किए जाएँगे और तीन बजे प्रतिदिन लगाया जाएगा। इसको तीन हिस्से में तैयार किया जाएगा। सबसे पहला हिस्सा तीन प्रत्याशियों को तीन हिस्से में रखा जाएगा। रजिस्टर रिकॉग्नाइज पार्टीज का सबसे पहले, उसके बाद रजिस्टर रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज पार्टी और उसके बाद इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स। मैंने मैं आपको बताना चाहूँगा कि कम से कम भारत में एक हज़ार से ज़्यादा ऐसी पार्टियां हैं जो रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज पार्टीज़ हैं। तो अन रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज पार्टी जो हैं वो कैटेगरी टू में आएंगी और कैटेगरी वन में रिकॉग्नाइज पार्टीज आएंगी। तो रिकॉग्नाइज पार्टी में वे दल जो राष्ट्रीय दल हैं और साथ साथ वे दल जो हमारे राज्य में मान्यता प्राप्त राज्य दल हैं, सिर्फ वही आएंगे। बाकी दूसरे राज्यों के जो मान्यता प्राप्त स्टेट पार्टीज हैं वो भी रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज पार्टी की कैटेगरी में जाएंगे। और सभी कैटेगरी में हमको फिर अल्फ़ाबेटिकली इनके नाम को जमाना है। अल्फ़ाबेटिकली नाम जमाने के लिए आपको ध्यान देना है कि हमारा प्रदेश हिंदी भाषी प्रदेश है तो ऐसी स्थिति पे यहाँ पर जो फॉर्म थ्री ए, फॉर्म फोर ये सब हिंदी में भरे जाएंगे, तो ऐसी स्थिति में इनको अल्फ़ाबेटिकली जमाना है, अर्थात हिंदी देवनागरी लिपि के आधार पर जमाया जाना है। नॉमिनेशन की संपूर्ण प्रक्रिया के बाद मैं आपको कुछ रिस्क फैक्टर्स जो है उसके बारे में जानकारी देना चाहूँगा। सबसे पहले आपको ये ध्यान देना चाहिए कि जो भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जो अधिसूचना जारी की गई है, उस अधिसूचना में जो बिंदु दर्शाए गए हैं उससे कहीं पर भी गलती नहीं होनी चाहिए। जो जो उस पर डेट्स लिखे हुए हैं वो सारे डेट्स जो है उन सबका एक बार डबल चेक कर लें कि आपके द्वारा जो अधिसूचना जारी की गई है फॉर्म वन में उसमें कोई त्रुटि उससे ना हो, क्योंकि ये एक ऐसी गलती होगी जो पूरे निर्वाचन प्रक्रिया को दूषित कर सकती है। साथ साथ जो आपको ऑफिस सील्स बनाने हैं वो सब अगर आपको ज़रूरत है तो नए सील बना लें। ये भी ध्यान दें कि जब आप नॉमिनेशन पेपर रिसीव करते हैं तो वैसी स्थिति पे शुरू में ही सारी चीज़ें चेक कर लें, क्योंकि अगर आप नॉमिनेशन लेते समय सब चेक कर लेंगे तो वैसी स्थिति पे अनावश्यक रूप से आपको स्क्रूटनी के समय में लोड नहीं पड़ेगा। साथ साथ एस नॉमिनेशन पेपर भी बड़ी संख्या पे रिजेक्ट नहीं होंगे, क्योंकि ये ध्यान देना है कि आपकी गलती से कोई नॉमिनेशन पेपर अगर रिजेक्ट होगा तो बाद में इलेक्शन पिटीशन में आपको भी तकलीफ हो सकती है। तो इसलिए ये जो रिस्क मैनेजमेंट है इसे ज़रूर कर लें। अंतिम दिन के लिए पूरी तैयारी रखें कि अंतिम एक दो दिन में ये देखा गया है कि बहुत बड़ी संख्या में नॉमिनेशन पेपर लोग जमा कराने के लिए आते हैं और एक साथ भीड़ लगती है, तो उस समय के लिए आपका मैनेजमेंट मजबूत होना चाहिए। तो ये हम देखते हैं कि हम सारे नियम जो है पहले पहले दूसरे दिन में हम फॉलो करते हैं, पर जब भीड़ बढ़ने लगती है अंतिम दिन एक साथ दस प्रत्याशी बारह प्रत्याशी आते हैं तो वैसी स्थिति पे हम जल्दी जल्दी बिना चेक किए लोगों को पावती देने लगते हैं। यहाँ पर गलत आपका मैनेजमेंट अंतिम दिन के हिसाब से ही आपको तैयार करना है कि किस तरह से चेक होगा, किस तरह से लोगों के नॉमिनेशन पेपर की प्री चेकिंग होगी। नॉमिनेशन पेपर की प्री चेकिंग में मूलतः सबसे जो ज़रूरी होता है वह होता है प्रस्तावक का मत मतदाता सूची में किस स्थान पर नाम है और प्रत्याशी का किस स्थान पर नाम है, ये सारी चीज़ों को चेक करना ये मूल सबसे ज़रूरी होता है। एफिडेविट उसने दिया है कि नहीं ये ज़रूरी होता है। तो ये ऐसी स्थिति पे ये सारी एंट्री चेक हो रही है कि नहीं ये सब आपको ज़रूर पहले से देख करके रख चेक करना है। एक और जो महत्वपूर्ण बिंदु है जिसके लिए आपको तैयारी करना है वह ज़रूरी है कि जो अंतिम दिन की जो प्रक्रिया होती है उस समय ऑब्जर्वर भी वहाँ पर पूरे समय आपके साथ उपस्थित रहेंगे, तो वीडियोग्राफी की जाएगी। वीडियोग्राफी के समय में आपको ध्यान देना है कि पूरी प्रक्रिया जो है वीडियोग्राफी में आती रहनी चाहिए, ताकि आ, कोई भी व्यक्ति ये अगर आपके ऊपर आरोप करते हैं कि वहाँ पर प्रक्रिया का पालन नहीं किया गया और गलत प्रक्रिया का पालन किया गया, तो हमारी वीडियोग्राफी हमारे को पूर्णतः सेफ रखे। तो आपकी वीडियोग्राफी जो वहाँ पर भारत निर्वाचन आयोग द्वारा कराई जा रही है वो सिर्फ इसलिए कराई जा रही है कि आपने पूरी प्रक्रिया का पारदर्शिता पूर्वक पालन कराया या नहीं कराया, क्या किसी प्रत्याशी के साथ, जो प्रोमिनेंट प्रत्याशी के साथ कोई ऐसे ज़्यादा की टीम तो नहीं आई थी, क्या प्रोमिनेंट प्रत्याशी ऐसे तो नहीं थे जिन्होंने शपथ ही नहीं ली आपके सामने और सिर्फ हस्ताक्षर करके चले गए। तो आपको इन बातों को बहुत ध्यान से देखना है कि कोई जो चाहे प्रत्याशी कोई भी हो, आपके सामने जो उस आ, उस दिन नामांकन भरने आए हैं वो नाम सिर्फ एक प्रत्याशी हैं, तो प्रत्याशी हैं तो उनको आपको नॉमिनेशन पेपर जमा कराना पड़ेगा, नंबर वन। नंबर टू, उनको वहाँ शपथ शपथ लेना पड़ेगा आपके सामने, शपथ जोर से लेना पड़ेगा और ये सारी चीज़ें वीडियोग्राफी होंगी। उनके साथ में सिर्फ जितने भारत निर्वाचन आयोग द्वारा नियत किए गए हैं उतने ही व्यक्ति आ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप जरूर देखेंगे। एक और महत्वपूर्ण पहलू का के ओर मैं आपका ध्यान आकृष्ट कराना चाहूँगा कि जो निर्धारित समय सीमा है उस निर्धारित समय सीमा के बाद कोई भी दस्तावेज नहीं लिए जा सकते हैं, ये आपको ध्यान देना है। अगर जो समय सीमा आपने चेकलिस्ट पे दी है उस चेकलिस्ट की समय सीमा के अंदर कोई दस्तावेज प्रस्तुत किया गया है तो वो ज़रूर एक्सेप्ट किया जाएगा। जैसे फॉर्म ए बी लेने की जो समय सीमा है, मूलतः विवाद फॉर्म ए बी का ही होता है। फॉर्म ए बी जहाँ तक लिया जाना है उस समय सीमा के बाहर किसी भी परिस्थिति में नहीं लेंगे। बहुत से ऐसे प्रकरण आए हैं कि लोग form A B R O के पास नहीं जमा करते हुए सीधे डिप्टी डीओ के पास में जमा करके चले जाते हैं, क्योंकि आरओ के द्वारा लेने से इनकार किया जाता है क्योंकि समय बीत जाता है। तो इसलिए हमको ये ध्यान देना है कि डिप्टी डीओ या आपके कार्यालय का जो आवक जावक शाखा है उन सबको अलर्ट में रखना चाहिए कि किसी भी स्थिति में वहाँ पर कोई नॉमिनेशन पेपर, किसी भी प्रकार का फॉर्म ए बी या अन्य कोई निर्वाचन से संबंधित दस्तावेज रिसीव न किया जाए। जो दस्तावेज आरओ के पास रिसीव किए जाने हैं वो आरओ के पास ही रिसीव किए जाएंगे। बहुत ज़रूरी है कि हम सारे दस्तावेजों को पहले से चेक करें। अगर हम पहले से चेक करेंगे तो वैसी स्थिति पे स्क्रूटनी के दिन हमारे ऊपर दबाव कम से कम रहेगा। अगर हमको ये मालूम है कि नॉमिनेशन पेपर में क्या-क्या एंट्रियाँ की गई है, अगर हमको ये मालूम है कि एफिडेविट में क्या-क्या एंट्री की गई है, जाति प्रमाण पत्र दिया गया है या नहीं दिया गया है, ये सारी बातें अगर हम पहले से तैयार करके रखेंगे तो जिस दिन स्क्रूटनी होगी उस दिन हमारे लिए सरल होगा कि हम अपने स्क्रूटनी के काम को स्मूथली कर सकें। इसलिए कृपया ये आप ध्यान दें कि जब आप नॉमिनेशन पेपर लेते हैं उस समय उस या फिर उससे भी पहले जैसे ही नॉमिनेशन पेपर जमा होता है, आपका जो प्राइमरी स्टाफ है वो स्टाफ जो है पहले ही थोड़ा सा चेक कर ले, उसके बाद आप उसको सेकंड चेक करें।
उसके बाद स्क्रूटनी के पहले भी जब आपका ऑफिस क्लोज आवर है उस समय आप नॉमिनेशन पेपर को अच्छे से एक बार देख लें कि किस किस में नॉमिनेशन पेपर में कौन कौन सी ऐसी त्रुटियां हैं जो आपको स्क्रूटनी के दिन आपको फेस करना पड़ सकता है। उसके हिसाब से आप तैयारी करके रखें, क्योंकि हमको स्क्रूटनी जब होगी तो उस अचानक जो आपत्तियां आएंगी तब उसके लिए आप तैयार रह सकेंगे। ये ध्यान देंगे कि एक अंतिम पॉइंट मैं आपको यहाँ पर कहना चाहूँगा कि प्रत्या-, सभी प्रत्याशियों के लिए अलग-अलग फाइल बनाएंगे। आपके पास में नॉमिनेशन पेपर्स जो आएंगे वो नॉमिनेशन पेपर अलग-अलग प्रत्याशियों के आएंगे और किस प्रत्याशी ने कितने नॉमिनेशन पेपर आपको दिए हैं ये आपको मालूम होना चाहिए। और सभी प्रत्याशी के लिए अलग-अलग फाइल, फाइल बनाएंगे और सभी, क्योंकि आपको जब नॉमिनेशन पेपर की जब आप स्क्रूटनी करेंगे तो आप को कैंडिडेचर की स्क्रूटनी नहीं करनी है, आपको नॉमिनेशन पेपर की स्क्रूटनी करनी है। इसलिए हर नॉमिनेशन पेपर की स्क्रूटनी होनी चाहिए। अगर किसी कैंडिडेट का एक नॉमिनेशन पेपर रिजेक्ट हो जाता है तब भी उसके बाकी नॉमिनेशन पेपर की स्क्रूटनी की जाएगी, और अगर कोई ति-, अगर तीन रिजेक्ट हो जाए और एक एक्सेप्ट हो जाए तो ऐसी स्थिति में भी उसका कैंडिडेचर बना रहेगा। इसी तरह अगर किसी व्यक्ति का, किसी प्रत्याशी का पहला नॉमिनेशन पेपर एक्सेप्ट हो जाए तो ऐसा नहीं है कि हम उसके बाकी तीन नॉमिनेशन पेपर को स्क्रूटनी नहीं करेंगे, क्योंकि उसको भी स्क्रूटनी हमको करना पड़ेगा। हो सकता है वो पहला नॉमिनेशन पेपर निर्दलीय से भरा हो और दूसरा नॉमिनेशन पेपर पार्टी से भरा हो। ऐसी स्थिति पे हमको ध्यान देना पड़ेगा कि उसके दूसरे नॉमिनेशन पेपर के आधार से उसको वो पार्टी के कैंडिडेट के रूप में माने जाएंगे। इसलिए आपको ये सारी पूर्व तैयारी पहले से करके रखनी होगी। इस तरह मैंने आपको नॉमिनेशन की प्रक्रिया के बारे में सारी बातें करीब-करीब बता दी हैं। अब हम, अ, अपने ट्रेनिंग के दूसरे दौर की ओर आगे बढ़ेंगे।